गुड मॉर्निंग एवरीवन। दोस्तों आज है twenty third of May 2024 और हम लोग करेंगे the Hindu Newspaper के एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं एक बार देख लेते हैं। वोटर टर्नआउट को लेके काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी चल रही है और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ऊपर काफ़ी ज़्यादा सवाल भी खड़े हो रहे हैं, तो आज उसके बारे में बात करने वाले हैं कि 17 फॉर्म क्या होता है और वोटर टर्नआउट से इसका क्या लेना देना है, क्यों इंडिया में अ, अभी जो इलेक्शन चल रहे हैं वोटर टर्नआउट अलग-अलग दिन पे अलग-अलग परसेंटेज दिखा रहे हैं, उसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा बिम्स्टेक के बारे में थोड़ा सा बात कर सकते हैं, ये प्रीलिम्स ओरिएंटेड टॉपिक ज़्यादा है, अ, लेकिन इसके थोड़ा मेंस वाला एंगल है उसके बारे में हम लोग डेफिनेटली बात करेंगे प्रीलिम्स के अलावा। उसके अलावा फ्लेमिंगोज जो एक आर्टिकल है वो पूरी तरह से प्रीलिम्स ओरिएंटेड है, अ, इसके बारे में बात करेंगे। उसके अलावा जो रशिया न्यूक्लियर थ्रेट आजकल दे रहा है उसके बारे में बात करेंगे एडिटोरियल वाले सेक्शन से। चलिए बढ़ते हैं सीधा पहले टॉपिक पे, लेकिन उससे पहले एक, अ, अपील आपसे करना चाहूंगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक ना फीडबैक फॉर्म दिया हुआ है, ठीक है। इस फीडबैक फॉर्म में आप उसको भर सकते हो। अगर आप अपना नाम वहाँ पे लिखना चाहते हो लिख सकते हो, ऑप्शनल है, नहीं लिखना चाहते हो तो मत लिखिए, आप रैंडमली भी फीडबैक दे सकते हो। उसमें आप हमें ये बता सकते हो कि कैसे हम अपने कंटेंट को इम्प्रूव कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें अच्छी हैं, क्या क्या चीज़ें हम लोग इम्प्रूव कर सकते हैं, ताकि आपका एक्सपीरियंस बेटर हो, आपको बेटर कंटेंट मिले और हमें उस फीडबैक से हम भी उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। तो प्लीज़ उसको ज़रूर भरें उस फीडबैक फॉर्म को। चलिए तो एक बार फर्स्ट पेज पे देख लेते हैं कुछ हो रहा है क्या। तो shun divisive speeches election commission tells BJP and Congress. तो बेसिकली अब देखिए इलेक्शन का माहौल है और माहौल काफ़ी गर्म है और पीक पॉइंट पे इलेक्शन इस समय चल रहे हैं, तो ऑब्वियसली हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं जो रैलीज करते हैं वो अंटशंट कुछ भी बोल देते हैं, है ना, कम्युनल जाति के नाम पे, धर्म के नाम पे कुछ भी किसी को भी बोलते रहते हैं, किसी के ऊपर कुछ भी आरोप लगाते रहते हैं, कोई नई चीज़ नहीं है। और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट चल रहा है तो थोड़ी उम्मीद की जाती है कि भाई मर्यादों में रह के अपनी स्पीचेस को दें। चलो पॉलिटिकल लीडर्स तो कई बार थोड़ा अवॉइड भी करते हैं, लेकिन जो स्टार कैंपेनर्स होते हैं वो कुछ भी बोल देते हैं। तो इस समय आ, कुछ स्टार कैंपेनर्स जो बीजेपी वाली साइड से या कांग्रेस वाली साइड से थे, उन्होंने <clears throat> जो है धर्म जाति के बारे में कुछ कुछ बोला। कहीं जो कांग्रेस के स्टार कैंपेनर्स थे वो अपनी रैलीज के दौरान ऐसा बोल रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो जाएगा अगर बीजेपी पावर में आएगी, जुडिशरी खत्म हो जाएगी, ऐसे ऐसे जो है स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। और same from the other side also, जाति धर्म के नाम पे बहुत कुछ बोला जा रहा है। उस जो को ध्यान में रखते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बीजेपी और कांग्रेस के प्रेसिडेंट्स को, ये भी इंपॉर्टेंट बात है, प्रेसिडेंट्स को नोटिस भेजा है। और ऐसा काफ़ी कम होता है कि प्रेसिडेंट को नोटिस भेजा जाता है। यूजुअली जो लीडर ऐसा बोलते हैं ना उनको ही नोटिस भेजा जाता है, लेकिन इस बार प्रेसिडेंट को भेजा गया है। तो उस केस में ये आर्टिकल था। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में हम लोग खूब बात कर चुके हैं पहले, तो इसलिए मैंने आज इसको इंक्लूड नहीं किया है। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में पहले खूब बातें होती हैं, तो वो भी हम लोग यहाँ पे नहीं करेंगे कवर। लेकिन हाँ, इलेक्शन जब तक ओवर होंगे एक बार हम लोग डेफिनेटली दोबारा से मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में जरूर बात करेंगे। अब बढ़ते हैं पहले टॉपिक पे।
और ये देखिए, ये भी फर्स्ट पेज पे ही है, no legal mandate to share voter turnout with the public says election commission. एक बार इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है वो आपको मैं बता देता हूँ, फिर मेजर टॉपिक पे हम लोग जाएंगे। कॉन्टेक्स्ट ये है, और आपको भी पता है कि जब इलेक्शन होते हैं तो वोटर टर्नआउट कितना हुआ, यानी कि कितना परसेंटेज वोट डाला गया, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा बताया जाता है, राइट। सिक्सटी परसेंट हुआ, फिफ्टी फाइव हुआ, सेवेंटी हुआ, वो बताया जाता है। Apart from that apart from that ये भी बताया जाता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा कि कौन सी कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर और कौन से बूथ पे कितना वोट हुआ। एब्सोल्यूट टर्म की मैं बात कर रहा हूं, कितना वोट हुआ वो भी बताया जाता है और कितना परसेंटेज वोटिंग हुआ, दोनों चीजें बताई जाती हैं। बट ये जो प्रैक्टिस थी ना, ये 2024 के अंदर फॉलो नहीं की जा रही है। परसेंटेज बताई जा रही है नो डाउट, लेकिन 2019 तक ये प्रैक्टिस भी हुआ करती थी, कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर कितने वोट डाले गए, कौन सा कैंडिडेट बाद में कितने वोट से जीता, वो तो बाद में बताया जाएगा, लेकिन ये अब नहीं बताया जा रहा है। एक तो इशू ये है। दूसरा इशू ये है कि साहब जो परसेंटेज बताई जा रही है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा, ये भी फिक्स नहीं है। आज बताई जा रही है, जैसे मान लो कल इलेक्शन वोटिंग ओवर हुई, आज बताई जाए कि सिक्सटी परसेंट हुआ, दस दिन के बाद एक नया डेटा आएगा, वो कहेगा सिक्सटी फाइव परसेंट हुआ। तो ये वोटर टर्नआउट का डेटा भी यहाँ पे चेंज हो रहा है और आज जो है ये मेजर इशू ज्यादा है। और ऐसे ही इसी मामले को लेके लोग कुछ जो है एनजीओज सुप्रीम कोर्ट में चले गए और सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने कहा कि साहब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को ये गाइडलाइन दीजिए कि 48 आवर्स के अंदर अंदर सारा डेटा उसकी वेबसाइट पे होना चाहिए। कौन सा डेटा? एग्जैक्ट परसेंटेज डेटा और टोटल एब्सोल्यूट टर्म में किस बूथ पे, किस कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर कितनी वोट डाली गई है, ये डेटा होना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर काफी ज्यादा डिफरेंस आ रहा है। फाइनल वोट परसेंटेज के अंदर डिफरेंस आ रहा है। जैसे कुछ एग्जांपल इन्होंने यहाँ पे दिए, एग्जाम्पल ये दिया गया है कि आप ये मान के चलिए कि भैया इलेक्शन ओवर हुआ था नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल, उस समय जो टर्नआउट बताया गया था that was sixty percent, ठीक है। सेकंड फेज का इलेक्शन हुआ ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अप्रैल को, उसका परसेंटेज बताया गया था sixty point nine six percent. लेकिन जब थर्टीएथ ऑफ अप्रैल को फाइनल फिगर इशू हुए तो परसेंटेज बढ़ गया, sixty six point seven one percent हो गया। पहले कितना था? Sixty percent. तो अचानक से फाइव टू सिक्स परसेंट का जंप हो गया। अब इसके ऊपर सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि भाई ये जंप पहली बात तो हुआ क्यों, ठीक है, और यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के क्या-क्या रोल यहाँ पे हैं। अब मजेदार बात है जो कि लीगल बात है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का कहना है कि लीगली, लीगली कोई कानून ये नहीं कहता कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को ये डेटा पब्लिक करना पड़ेगा। ऐसा कोई कानून हमारे यहाँ पे है ही नहीं। कानून क्या कहता है? कानून ये कहता है as per conduct of the election rule 1961, वो ये कहता है कि जो रिटर्निंग ऑफिसर होते हैं, जो कि इलेक्शन ऑफिसर होते हैं बेसिकली अपने बूथ के ऊपर, जो रिटर्निंग ऑफिसर होते हैं, जब वोटिंग काउंट खत्म हो जाता है तो फॉर्म 17C वो हर पॉलिटिकल पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव को दिया जाए। कानून ये कहता है। कानून ये नहीं कहता कि वेबसाइट पे जाओ और डेटा को पब्लिक के लिए पब्लिश कर दो। ये जो हम लोग कर रहे हैं ना, वो वॉलंटरी है, ताकि ट्रांसपेरेंसी बनी रहे, ताकि जनता के बीच में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का और इलेक्शन प्रोसेस को लेकर ट्रस्ट बना रहे। हम लोग इसीलिए करते हैं। कानूनी रूप पे आप हमें ये नहीं कह सकते कि आप डेटा पब्लिश करिए। हाँ, फॉर्म 17 जो है ना, फॉर्म 17 एज पर रूल ये दिया जाता है। जो हर जो बूथ होते हैं ना, उन बूथ के ऊपर पॉलिटिकल पार्टीज के कुछ 2-3 कैंडिडेट होते हैं, ठीक है, वो नॉमिनेट किए होते हैं, उनके द्वारा वहां पे अपॉइंट किए होते हैं, उनको ये डेटा मिलता है फॉर्म 17। ये हम लोग आज भी दे रहे हैं, पहले भी दे रहे थे, फ्यूचर में भी देंगे, क्योंकि दिस इज अ लॉ, ऐसा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बेसिकली यहाँ पे कहा है। अब ये फॉर्म 17 क्या होता है जिसके बारे में इतनी बात हो रही है, ये होता है जी आपका फॉर्म 17। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट से मैंने देखा है, वहीं से इसको लेके आए हैं हम लोग। तो इस फॉर्म 17 के अंदर क्या क्या होता है? Total number of electors assigned to the polling station, total number of voters as entered in the register of the voters, total number of the deciding not to record votes under rule 49 O, total number of voters not allowed to vote, test votes इसकी लिखी होती है, candidates for whom test votes are cast, total number of votes recorded as per the voting machine, number of the tendered ballot papers, जो बैलेट पेपर से वोटिंग की जाती है वो भी यहाँ पे होता है, number of the voters whom tendered ballot papers were issued under the rule 49P। समझ गए? ये सारी की सारी डिटेल इस फॉर्म 17 के अंदर होती है। किस ईवीएम के अंदर कितना वोट गया, कितने लोगों ने वोट किया, कितने लोगों ने रजिस्टर किया, कितने लोगों ने रजिस्टर करने के बाद, सिग्नेचर करने के बाद वोट नहीं किया, कितने वोट जो है वो कैंसिल हुए, कितने वहां पे बैलेट पेपर से हुए, ये सारी डिटेल फॉर्म 17 के अंदर होती है। और जो पोलिंग एजेंट होते हैं पॉलिटिकल पार्टीज के पोलिंग बूथ के ऊपर, उनको ये फॉर्म 17 दिया जाता है और ये मैंडेटरी है एज पर लॉ।
तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कह रहा है साहब जो मैंडेटरी है वो तो हम लोग कर ही रहे हैं, दिक्कत क्या है? अब दिक्कत ये है कि 2019 से पहले तो आप वेबसाइट पे दे रहे थे, अब क्यों नहीं दे रहे हो? एक तो ये बड़ी बात है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इसके जवाब में ये कहा कि साहब 2019 में भी डेटा को अपडेट किया गया था, ऐसी बात नहीं है। 2014 में भी किया गया था, 2009 में भी किया गया था। ये जो टर्नआउट डेटा होता है ना, ये बाद में अपडेट किया जाता है, ये कोई नई प्रैक्टिस नहीं है कि अगर आपको ऐसा लग रहा है कि पहली बार डेटा अपडेट हुआ है, it's not a new practice. एक तो आपको ये समझना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। तो फॉर्म 17 का तो मैंने आपको बता ही दिया है। पहले भी ये डेटा अपडेट हुआ है, 2019 में जब डेटा अपडेट हुआ था तो फाइनल जो टर्नआउट था उससे 1 टू 2% एक्स्ट्रा गया था। इस बार जो है थोड़ा पाँच, फाइव टू सिक्स परसेंट जा रहा है, वो बात अलग है। अब इसके अंदर ना कुछ रूल्स होते हैं, जैसे P plus one, P plus two और पी प्लस फोर। जब वोटिंग खत्म होती है शाम को 6 बजे या 7 बजे, ठीक है, उससे नेक्स्ट डे ये डेटा पब्लिश किया जाता था। उसके 2 दिन बाद हर कॉन्स्टिट्यूएंसी के हिसाब से डेटा पब्लिश किया जाता था। और बाद में जब बैलेट पेपर काउंट होते हैं तो पी प्लस फोर दिन में वो डेटा पब्लिश किया जाता है। इस बार ये जो डेटा है थोड़ा सा डिले हो गया, ऐसा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा। इसके कुछ रीजन उन्होंने बताए हैं। एक रीजन जो उन्होंने बताया, ये बताया है कि साहब जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं, जो रिजाइडिंग ऑफिसर हैं वहां पे बूथ के ऊपर, उन्होंने डेटा लेट पब्लिश किया है। एक तो रीजन ये बताया। दूसरा रीजन ये बताया कि साहब कई बूथ ऐसे हैं जहां पे वोटिंग 6 बजे या 7 बजे के बाद भी चलती रहती है, ऐसा भी कई बार हो सकता है, तो वो डेटा वहां से थोड़ा लेट आता है। कुछ रीजन उन्होंने ये भी बताया, कुछ ऐसे रिमोट एरियाज हैं, ठीक है, वहां से डेटा कलेक्ट करने में समय लगता है, इस वजह से वो टर्नआउट थोड़ा सा लेट नजर आता है। और बैलेट पेपर के द्वारा जो वोटिंग होती है वो भी थोड़ा बाद में ही डेटा आता है, उस वजह से शायद ये डिले हुआ है। लेकिन ऐसा डिले होना और डेटा अपडेट होना कोई नई चीज नहीं है, पहले भी ऐसा होता रहा है। एक तो मामला, पूरा मामला ये बनता है, ठीक है। तो how has election commission responded, मैंने आपको बता दिया कैसे उन्होंने रिस्पॉन्ड किया है। पहली बार ऐसा नहीं हुआ है, पहले भी ऐसा होता रहता है, वोटिंग ऊपर नीचे होती रहती है। अब सुप्रीम कोर्ट ने इसमें क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने एक तो कहा भैया 48 आवर्स के अंदर जो है वो आप डेटा, आ, दीजिए, सिर्फ परसेंटेज की फॉर्म में नहीं, एब्सोल्यूट फॉर्म में दीजिए। हालांकि ये केस अभी चलेगा थोड़ा सा और, ठीक है, क्योंकि देखिए सुप्रीम कोर्ट का यह कहना है कि जब आप ऐसी चीजें होती है ना तो पब्लिक के मन में ना सस्पिशन आता है, तो भैया डाउट क्यों रखना, जब पहले जो प्रैक्टिस कर रहे हो उसको करते रहो, इस बार क्यों ऊपर नीचे कर रहे हो।
क्यों डिले कर रहे हो, कुछ परसेंटेज के अंदर ज़्यादा ही चेंजेस आ रहे हैं, एक आध परसेंट तो चलो मान के चलते हैं, आप पाँच छः परसेंट का चेंज आएगा तो फिर सवाल तो खड़े होंगे ही, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन इसमें एक सवाल यह भी खड़ा होता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का यह कहना है कि सर उसकी कोई लीगल ऑब्लिगेशन नहीं है, बट सोच के देखिए, सभी पॉलिटिकल पार्टीज सभी कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन नहीं लड़ती हैं, ठीक है, हर जगह पर उनके कैंडिडेट नहीं होते हैं, लेकिन उनको यह जानने का अधिकार जरूर होता है कि वहां पे कौन सी पार्टी को कितने वोट मिले। यस, तो ये डेटा उनको कैसे मिलेगा? वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को वहां तो नहीं भेजेंगे, जबकि उन्होंने वहां पे कैंडिडेट खड़ा ही नहीं किया है, तो वो डेटा तो उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की वेबसाइट से ही मिलेगा। तो अगर वेबसाइट पर डेटा जाएगा ही नहीं तो उनको पता नहीं चलेगा, which is again a doubt on the electoral process. एक दूसरी बड़ी बात है, जो छोटी पॉलिटिकल पार्टी होती है इनके पास तो इतनी मैन पावर होती ही नहीं। एक कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर 2000 से लेकर 2200 तक बूथ होते हैं। इसका मतलब एक पॉलिटिकल पार्टी को कम से कम 6000 पोलिंग एजेंट बैठाने पड़ेंगे, क्योंकि एक कैंडिडेट के जो है तीन जो है पोलिंग एजेंट हो सकते हैं। तो क्या छोटी पार्टीज 6000 पोलिंग एजेंट्स को अपॉइंट करेगी? उनके पास इतनी कैपेसिटी नहीं है। इसका मतलब यह हुआ कि जो छोटी पार्टीज हैं उनके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, जबकि बड़ी पार्टी ऐसा कर सकती है, वो ऐसा अफोर्ड कर सकती है। तो इसीलिए ये जो डेटा है, परसेंटेज टर्म में जो डेटा है वो तो आ ही रहा है, और ये थोड़ा और ज्यादा रोबस्ट होना चाहिए, और जो एब्सोल्यूट टर्म में डेटा है, ठीक है, वो भी वेबसाइट के ऊपर जल्दी से जल्दी पब्लिश होना चाहिए, किस कॉन्स्टिट्यूएंसी से किस बूथ से कितनी वोट आई है, ये डेटा आपके पास होना चाहिए। तो that was the whole actually controversy. तो ये मैंने फॉर्म आपको दिखा दी है, ठीक है, इस फॉर्म के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं बेसिकली, ठीक है, तो देख ले सकते हैं नेम ऑफ द कैंडिडेट, इस तरह से फॉर्म का सेकंड पार्ट होता है। Name of the votes as displayed on the control units, name of the votes to be decided as per the item five and one, जो पार्ट ऊपर वाले में आइटम फाइव दिया हुआ था, ठीक है, इसके हिसाब से दिया जाता है। उसके अलावा number of the valid votes, ये सब उस डेटा के अंदर फॉर्म सेवनटीन के अंदर दिया जाता है। तो फॉर्म सेवनटीन भी तो थोड़ा न्यूज़ में था, तो आपको ये भी आपको पता होना चाहिए कि वोट फॉर्म सेवनटीन जो है वो क्या होता है। जो वोटर टर्नआउट के डिक्लेयर करने का क्या प्रोसीजर होता है वो आपको मैंने बता ही दिया। एक हमारे पास एक वैसी एक ऐप होती है एन कोर करके, ठीक है, enable communication on the real time environment. जब बेसिकली हर दो घंटे के बाद nine A M, eleven A M, one P M, three P M, five P M, seven P M, क्योंकि सेवन पी एम वोटिंग का लास्ट टाइम होता है, सेवन पी एम तक हर दो घंटे के बाद जो वहां पे रिटर्निंग ऑफिसर होते हैं वो इस डेटा को इस पोर्टल के ऊपर अपलोड करते रहते हैं, ताकि एक रियल टाइम इंफॉर्मेशन मिलती रहे। और at the end of the day seven P M के बाद जो फॉर्म 17 है वो सबमिट कर दिया जाता है पोलिंग एजेंट्स को, और उसके बेसिस पे फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया काउंट करके परसेंटेज वगैरह काउंट करती है। ठीक है, तो ये होता है बल्कि थोड़ा सा प्रोसीजर। आई होप आपको थोड़ा थोड़ा इसमें आइडिया चल गया होगा। एलिगेशंस क्या है वो भी मैंने आपको बता ही दिए हैं। ठीक है, फॉर्म 17 क्या है वो भी मैंने आपको बता दिया है, थोड़ा इसको पढ़ोगे तो और बेटर आपको समझ में आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल पढ़ते हैं। BIMSTEC gets legal personality after charter comes into force. देखिए लीगल पर्सनैलिटी का मतलब क्या होता है, एक पर्सन का मतलब क्या होता है। ठीक है, जैसे मैं एक पर्सन हूं तो मेरे कुछ फंडामेंटल राइट्स होंगे, मेरे कुछ फंडामेंटल ड्यूटीज होंगी, राइट। आ, मेरे पास प्रॉपर्टी, मेरे पास कुछ प्रॉपर्टी ओन करने का अधिकार होगा, मैं एक लीगल पर्सन हूं, राइट। इसी तरह से जो कंपनीज होती हैं, जैसे रिलायंस है, मान के चलिए, रिलायंस भी कानूनी रूप में एक लीगल पर्सनालिटी है, उसके कुछ राइट्स हैं, कुछ ड्यूटीज हैं, वो प्रॉपर्टी ओन कर सकती है। यस, तो ये ये लीगल टर्म में they are also legal person. तो जब कोई एंटिटी, जब कोई ऑर्गेनाइजेशन अपना कंक्रीट रूप ले लेती है तो उसे लीगल आइडेंटिफिकेशन दे दी जाती है, तो आप उसको ये कह सकते हो लीगल पर्सनालिटी हो गई है, बेसिकली उनके पास राइट्स हो गए हैं। तो the Bay of Bengal for multi sectoral technical and the economic cooperation, जिसे बिम्स्टेक कहा जाता है, will now be open to the new members and observers because after historic first charter of the grouping came into force on twentieth of May. ठीक है, दो दिन पहले फाइनली इसका फर्स्ट चार्टर फोर्स में आ गया है, तो अभी दूसरी कंट्रीज भी इसको ज्वाइन कर सकती हैं। चार्टर आने का मतलब यह है कि अब ये एक लीगल प्रॉपर पूरी तरह से with some rights duties, right, वो एक लीगल बॉडी हो चुकी है। BIMSTEC was formed in 1997, but for the long time, for the for the long time इसके जो मेंबर हैं Bangladesh, Bhutan, Sri Lanka, Nepal, Thailand, Myanmar and India, वो एक कॉमन चार्टर पे नहीं पहुंच पाए थे। हर किसी के अपने अपने जो है different different point of view चल रहे थे, क्योंकि इन कंट्रीज के अंदर खुद भी बहुत सारे पॉलिटिकल इश्यूज हैं, तो बात बन ही नहीं रही थी। फाइनली अब जाके 2024 में बात बनी है, लीगल चार्टर इसका हम लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया है और अब ये प्रॉपर तरह से काम तरीके से काम करेगा। क्योंकि अब तक इसका कोई चार्टर नहीं था तो बिम्स्टेक उतना स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन बन भी नहीं पाया। हालांकि इसके अंदर पोटेंशियल बहुत ज्यादा था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बन नहीं पाया। 1967 में जब बैंकॉक डिक्लेरेशन हुआ तो वहां पे पांच कंट्री, ठीक है, जो साउथ एशिया से थी, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, श्रीलंका, और दो कंट्री जो साउथ ईस्ट एशिया थी, म्यांमार एंड थाईलैंड, ठीक है, इन्हों का एक ये जो है ग्रुप बना। शुरुआत में इसका नाम जो है बिस्टेक हुआ करता था, बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका, थाईलैंड, ये हुआ करता था इकोनॉमिक कोऑपरेशन। फिर बाद में नाइनटी, फिर हम लोगों ने म्यांमार को भी इसमें ऐड किया, और फिर बाद में हम लोग बैंकॉक डिक्लेरेशन में इसका नाम हम लोगों ने चेंज करके बिम्स्टेक कर दिया, ठीक है। नेपाल और भूटान को 2014, चौ-, बेसिकली दो नोटाल, नो, नेपाल और भूटान को 2004 में ऐड किया था, उसके बाद इसका नाम जो है वो बिम्स्टेक कर दिया गया, ठीक है। तो अब इसका जो नाम है that is Bay of Bengal Initiative for the Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, ठीक है। एक तो थोड़ी सी प्रीलिम्स ओरिएंटेड ये इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए। बिम्स्टेक का बेसिक प्रिंसिपल क्या है? Sovereign equality, territorial integrity, political independence, mutual benefit, peaceful coexistence, वही बड़ी बड़ी बातें जो इन मल्टी सेक्टोरल जो है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर की जाती हैं। इंडिया के हिसाब से बिम्स्टेक की क्या इंपॉर्टेंस है? एक तो ये आप देखिए इसके अंदर साउथ एशियन कंट्रीज हैं, चाइना इसका पार्ट नहीं है, तो इंडिया यहाँ पे एक बेटर गाइडिंग फ्रेंड या गाइडिंग मेंटोर के तौर पे काम करता है। तो एक तो हमारे लिए बिल्कुल नया प्लेटफॉर्म है, अपने नेबर्स के साथ हम लोग बेटर तरीके से एंगेज हो सकते हैं, सार्क कंट्रीज के साथ हम लोग बेटर तरीके से एंगेज हो सकते हैं यूजिंग बिम्स्टेक। हमारी जो नेबरहुड पॉलिसी है, ठीक है, उसको और आगे लेके जाता है। जो हमारी एक्ट ईस्ट पॉलिसी है जिससे हम लोग इंडिया साउथ एशिया को कनेक्ट करते हैं, उसमें बिम्स्टेक का बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है, राइट। बांग्लादेश और म्यांमार के थ्रू हम जो इंफ्रास्ट्रक्चर लिंकिंग वगैरह करते हैं वो हम लोग यहाँ से बेटर कर सकते हैं। अब कर तो सकते हैं लेकिन करते नहीं है या होता नहीं है, वो एक अलग केस होता है। पोटेंशियल तो बहुत ज्यादा है, उसके बावजूद भी, इतना पोटेंशियल होने के बावजूद भी हम लोग इसका प्रॉपर यूज क्यों नहीं कर पाए? What are the challenges? दिक्कत कहाँ आ रही है? दिक्कत यहां आ रही है कि जिन कंट्रीज ने बिम्स्टेक को बनाया वो कंट्री खुद बिम्स्टेक को नेगलेक्ट कर रही है। इंडिया खुद, हम लोग खुद सार्क के ऊपर ज्यादा फोकस करते हैं, हम लोग खुद बिम्स्टेक के ऊपर ज्यादा फोकस नहीं करते हैं। सोच के देखिए, 20 साल की जर्नी में अभी तक सिर्फ 4 ही सबमिट हुए। समझ रहे हो बात? आप जब मीटिंग करोगे नहीं, बैठोगे नहीं, तो भाई स्ट्रोंग कैसे बनोगे? सबसे बड़ी दिक्कत। और एक बिम्स्टेक का जो फोकस एरिया है ना, वो बहुत ज्यादा वास्ट है।
आप कम एरियाज में काम करो लेकिन इफेक्टिवली करो। आप इतने सारे एरियाज में काम कर रहे हो और वो भी आपने अलग अलग कंट्री को बांटे हुए हैं। जैसे बांग्लादेश को ट्रेड इन्वेस्टमेंट डेवलपमेंट दे दिया, भूटान को एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज दे दिया, इंडिया को जो है वो सिक्योरिटी दे दी, म्यांमार को एग्रीकल्चर दे दिया, नेपाल को पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट दे दिया, श्रीलंका को साइंस टेक्नोलॉजी दे दिया, थाईलैंड को कनेक्टिविटी दे दिया। तो 14 एरियाज में आपने अपने काम को डिवाइड कर दिया, इसी वजह से काम बिखरा हुआ है। और ये कोई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट यहाँ पे है नहीं, तो इकोनॉमिक पोटेंशियल तो जो था आप उसको रीप नहीं कर पा रहे हो। और ये जो बिम्स्टेक कंट्रीज हैं इनके बीच में खुद ही तीन लड़ाई होती रहती है, है ना। आजकल तो इंडिया की भी सबके साथ लड़ाई चल रही है। इंडिया के भूटान के साथ काला पानी वाला इशू चल रहा है, श्रीलंका के साथ हमारा वैसे इशू चलते रहते हैं, म्यांमार के साथ वैसे वहाँ पे मिलिट्री कूप चल रहा है, उसके साथ अलग इशू चल रहे हैं, पाकिस्तान के साथ तो खैर बात ही क्या करें। तो कंट्रीज के बीच में खुद ही बहुत इशू चलते रहते हैं। म्यांमार और थाईलैंड के बीच में बॉर्डर कन्फ्लिक्ट चलता रहता है, बांग्लादेश और म्यांमार के बीच में रोहिंग्याज को लेकर इश्यूज चल रहे हैं। तो जब खुद ही इनके बीच में इशू चल रहे हैं तो बिम्स्टेक अपने पोटेंशियल को एक्सप्लॉइट कर ही नहीं पा रहा है, राइट। और जब हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं तो बिम्स्टेक क्यों स्ट्रोंग नहीं हो पाया? Because India, Bangladesh, China, India और म्यांमार हम लोग एक रोड बना रहे हैं, बीसीआईएम। हालांकि अब तो इसके ऊपर भी काफी डाउट है, लेकिन क्योंकि आप खुद आपस में अग्रीमेंट करके रोड्स बना रहे हो, क्योंकि इसके अंदर चाइना इन्वॉल्व है, तो बिम्स्टेक का इसमें कोई रोल हुआ ही नहीं। तो भाई जब आपकी रिक्वायरमेंट यहाँ से फुलफिल हो रही है तो बिम्स्टेक को फोकस क्यों करोगे? तो इसमें सभी कंट्री का इंपॉर्टेंट जो है रोल है। इंडिया भी इसको इग्नोर करता रहा, बांग्लादेश भी इसको इग्नोर करता रहा। तो जिस सीधी सी बात है, जब आप किसी एरिया को इग्नोर करोगे तो वहां से आप रिजल्ट की उम्मीद तो नहीं कर सकते हो। हाँ, तो अब इंडिया इस बात को समझ रहा है और हम लोग बिम्स्टेक को लेकर अभी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड भी हैं। Let's see future में बिम्स्टेक को लेकर हम लोग क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें कर सकते हैं। ऑलरेडी यूपीएससी में यहाँ से घुमा फिरा के क्वेश्चंस आते रहते हैं, जो बायलेटरल या मल्टीलेटरल जो अग्रीमेंट्स है जिसका इंडिया एक पार्ट है, यहाँ से खूब सवाल आते हैं, ठीक है, प्रीलिम्स में भी आते हैं और मेंस में भी आते हैं। तो प्लीज़ इस तरह के टॉपिक्स को आप हमेशा प्रायोरिटी पे रखें। ऐसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जहां इंडिया एक एक्टिव मेंबर है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम के लिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ें। Collision with the jet kills over thirty flamingos in Mumbai. कितना अनफॉर्चुनेट से इंसिडेंट हुआ मुंबई के अंदर, एक जेट से टकराए कुछ फ्लेमिंगोज, अराउंड थर्टी फ्लेमिंगोज, और उनकी बेचारों की डेथ हो गई, इसलिए थोड़ा सा न्यूज में था।
तो फ्लेमिंगोज, I don't know आपने रियल लाइफ में देखे हैं कि नहीं देखे हैं, लेकिन वो ऐसे दिखते हैं, कितने खूबसूरत ग्रेसफुल पिंक कलर के होते हैं, दिखने में कितने बढ़िया लगते हैं। और जब ये चलते हैं ना, ऐसे सिंक में चलते हैं, जैसे आर्मी की परेड होती है ना, left right left right left right, इस तरह से एकदम मस्त कभी कभी ये सिंक में चलते हैं। तो दिखने में बहुत खूबसूरत है। हालांकि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये लीस्ट कंसर्न है, इनका कोई खास खतरा है नहीं इनके एग्जिस्टेंस को, और साइट्स के भी अपेंडिक्स टू के अंदर रखे गए हैं, तो वहां पे भी इनका कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं दी गई है। इंपॉर्टेंस इन द सेंस की इंपॉर्टेंस तब दी जाती है जब आपके ऊपर थ्रेट होता है। तो फ्लेमिंगोज के सर्वाइवल को लेकर ऐसा कोई थ्रेट है नहीं, तो इसलिए लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है। वैसे इसके चार स्पीसीज पाए जाते हैं, जिसमें दो अमेरिका में पाए जाते हैं और दो जो है एफ्रो यूरेशियन कंट्रीज के अंदर पाए जाते हैं। और ये एक माइग्रेटरी बर्ड है जो इंडिया में जो है टाइम टू टाइम आता रहता है, और खासकर वेटलैंड्स के आसपास आपको ज़्यादा देखने को मिलता है, in part of Gujarat, Rajasthan, Maharashtra, वहाँ पे आपको देखने को मिलता है। अलगे, क्लस्ट्रोसीन, स्मॉल फिश, ये इसका फूड होता है, इसको ये खाता है। और जो मड नेस्ट वगैरह जो रहती है शैलो वाटर्स, वहाँ पे जो है वो ब्रीडिंग करता है। और जब ये ब्रीडिंग का सीजन होता है तो बहुत बड़े नंबर्स में ये जो है इकट्ठे होते हैं। और इनका जो है पिंक कलर जो है वो पाया जाता है। पिंक कलर का रीज़न यही है कि जो कैरोटिनोइड्स जो रिच इनकी डाइट होती है, कैरोटीन्स बेसिकली क्या होता है, ये प्लांट्स के अंदर पाया जाता है, और जो प्लांट्स सनलाइट को एब्जॉर्ब करते हैं, सिंथेसिस करते हैं, उसमें हेल्प करता है। तो क्लोरोफिल के अलावा जो कार्टोनोइड्स होते हैं ये भी सनलाइट को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करते हैं, राइट। डिफरेंट जो वेवलेंथ सनलाइट की होती है उसमें काम करते हैं। तो ये थोड़ा फ्लेमिंगोज के बारे में बेसिक्स इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। अब बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे नेक्स्ट टॉपिक पे, the risk of the Russia's nuclear posturing, और ये एडिटोरियल है, and Russia placed a space weapon in the orbit of our satellite. तो बेसिकली पेंटागन अमेरिका ने अभी रशिया के ऊपर ये आरोप लगाया है कि भैया रशिया ने एक लो अर्थ ऑर्बिट के अंदर, जहां पे अमेरिका का ऑलरेडी एक आर्मी का सैटेलाइट है, डिफेंस फोर्सेस का सैटेलाइट है, उसी सेम ऑर्बिट के अंदर अपना खुद का एक वेपन सैटेलाइट प्लेस कर दिया है। हालांकि रशिया ने इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं किया है, लेकिन थोड़े समय पहले रशिया ने अमेरिका के ऊपर यह आरोप लगाया था कि आप स्पेस को वेपनाइज कर रहे हो, ठीक है। तो ये पूरा कॉन्टेक्स्ट इस समय वहां पे चल रहा है। उसके साथ साथ जो रशिया यूक्रेन के बीच में इशू चल रहा है और अमेरिका जिस तरह से यूक्रेन को हर तरीके से हेल्प कर रहा है, ठीक है, फाइनेंशियली भी और वेपन वाइज भी, तो ये रशिया जो है काफी चिढ़ा हुआ है। और डेस्परेशन में कह लीजिए या फिर एज अ डिफेंस स्ट्रेटजी कह लीजिए, रशिया अभी न्यूक्लियर वेपन्स का नाम बार बार नाम ले रहा है और रशिया ये कह रहा है कि भाई अगर मेरे एग्जिस्टेंस के ऊपर कोई खतरा आया, अगर मेरे सर्वाइवल के ऊपर कोई खतरा आया तो मैं न्यूक्लियर वेपन का भी यूज कर सकता हूँ। और रशिया ने यह भी कहा कि हम लोग बेलारूस के अंदर अपने न्यूक्लियर वेपन्स को सेटअप करेंगे। दूसरा, रशिया ने यह भी कहा कि जो टेक, जो टेक्टिकल जो न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं हम उनकी भी टेस्टिंग करेंगे। जो टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं वो छोटे साइज के होते हैं, ठीक है, इसे कई बार लोग ना सूटकेस वेपन भी बोलते हैं, उनकी टेस्टिंग करेंगे। तो बेसिकली न्यूक्लियर वेपन को लेके एक बड़ा अजीब सा डर का माहौल पैदा हो गया है कि जो कि अभी तक नहीं था, ठीक है। तो ये जो चीजें हो रही हैं डेफिनेटली ये सही नहीं है वर्ल्ड पीस के लिए। रशिया का ये कहना कि हम लोग एग्जिस्ट एग्जिस्टेंशियल थ्रेट के केस में न्यूक्लियर वेपन का यूज कर सकते हैं, लेकिन ना तो अमेरिका ने, ना फ्रांस ने, ना ब्रिटेन ने, ना जर्मनी ने ऐसा कुछ भी नहीं अब तक किया है जिससे रशिया के सर्वाइवल को खतरा हो। उसके बावजूद भी रशिया न्यूक्लियर वेपन को इधर उधर क्यों कर रहा है, ये समझ से बाहर है। Threatening the first use of nuclear weapons for the deterrence. देखिए, हमारे इंडिया की जो पॉलिसी है ना न्यूक्लियर वेपन वाली, वो है नो फर्स्ट यूज पॉलिसी। तो इंडिया का यह कहना है कि भैया हम लोग तब तक किसी के ऊपर न्यूक्लियर अटैक नहीं करेंगे जब तक तो कोई हमारे ऊपर नहीं करेगा, हम पहले यूज नहीं करेंगे। रशिया कह रहा है कि नहीं नहीं, हम तो पहले भी यूज कर सकते हैं डेटरेंस के रूप में, कि मतलब कोई हमारे ऊपर अटैक करे उससे पहले हम वो आपके ऊपर अटैक कर देंगे। अब इससे क्या एक मैसेज जा रहा है दुनिया में? मैसेज ये जा रहा है कि भैया जो बड़े बड़े दुश्मन हैं आपके, लार्जर एडवर्सरीज हैं, आप उनको धमकी दे सकते हो। जैसे नॉर्थ कोरिया इस टेक्निक को जो है यूज कर सकता है। नॉर्थ कोरिया कल अमेरिका को कह सकता है कि हम तुम्हारे ऊपर न्यूक्लियर वेपन से अटैक करेंगे <laughs> अगर तुमने ये नहीं किया वो नहीं किया तो। तो बेसिकली जो थ्रेशोल्ड था न्यूक्लियर वेपन को यूज करने को काफी कम किया जा रहा है। देखिए, न्यूक्लियर वेपन एक लास्ट रिजोर्ट है, जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं ना किसी कंट्री के लिए तो न्यूक्लियर वेपन का रास्ता बचता है। लास्ट रिजोर्ट, खत्म, उसके बाद खत्म। लेकिन रशिया का यूक्रेन कन्फ्लिक्ट में यह कहना कि न्यूक्लियर वेपन का यूज कर सकता हूं, इस थ्रेशोल्ड को एक्चुअली नीचे लेके आ रहा है। अब हर छोटी मोटी लड़ाई में लोग धमकी देंगे कि मैं ब्रह्मास्त्र यूज करूंगा। अरे ब्रह्मास्त्र एक एक्सट्रीम केस में यूज किया जाता है, एक्सट्रीम से भी एक्सट्रीम, जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं। तो इससे न्यूक्लियर डेटरेंस की जो डॉक्ट्रिन थी वो कहीं ना कहीं कम होती नजर आ रही है।
जब कोल्ड वॉर चल रहा था यूएसएसआर और अमेरिका के बीच में, उस समय दोनों कंट्रीज ने एक दूसरे के ऊपर न्यूक्लियर वेपन से अटैक नहीं किया, क्योंकि म्यूचुअली अश्योर्ड डिस्ट्रक्शन, इसे मैड कहते हैं, कि भाई अगर तुम मेरे ऊपर दस न्यूक्लियर बॉम्ब फेंकोगे तो मैं भी तुम्हारे ऊपर पांच तो फेंकूंगा, तुम भी मरोगे मैं भी मरूंगा। इस वजह से दोनों ने कभी भी एक दूसरे पर न्यूक्लियर वेपन यूज नहीं किए। लेकिन आज यूक्रेन और रशिया के कन्फ्लिक्ट में जब न्यूक्लियर वेपन के यूज करने की बात हो रही है, इसका मतलब म्यूचुअल एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन वाला कॉन्सेप्ट खत्म, क्योंकि यूक्रेन के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है। और ऐसा नहीं है कि यूक्रेन यूक्रेन के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं थे। जब यूक्रेन रशिया का पार्ट हुआ करता था नाइनटीन नाइंटीज़ में, जब यूक्रेन ने अपने सारे न्यूक्लियर वेपन रशिया को दे दिए थे, तो एक बुडापेस्ट मेमोरेंडम हुआ था, उसमें रशिया ने यूक्रेन को ये श्योरिटी दिया था कि आप मुझे सारे न्यूक्लियर वेपन दे दीजिए, आपके ऊपर मैं अटैक नहीं करूंगा। तो भाई आप अपने ही वचन से पीछे मुड़ रहे हो। इससे होगा क्या फ्यूचर में? इससे दूसरी कंट्रीज भी इस तरह के प्रोमिसेस को मानेंगी ही नहीं। और nuclear weapon is no longer considered as a last resort, जैसे कि मैंने आपको बताया। अब इससे ना दौड़ लग जाएगी दूसरी कंट्रीज के अंदर, क्योंकि मैसेज चला गया ना कि आपके पास अगर न्यूक्लियर वेपन है, आप किसी को भी धमकी दे सकते हो। ईरान का जो न्यूक्लियर वेपन प्रोग्राम था, ठीक है, जो अभी थोड़ा स्लो चल रहा है, तो हो सकता है जिस तरह से ईरान के आसपास इश्यूज हो रहे हैं, वो भी न्यूक्लियर वेपन की अपनी फाइट को और ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड कर देगा। और जब हम लोग डिसआर्मामेंट की बात करते हैं, जब हम लोग डिसआर्मामेंट की बात करते हैं या नॉन प्रोलिफरेशन की बात करते हैं, रशिया के इस मूव से उन सारे के सारे जो हम लोगों ने अब तक एफर्ट लिया है वो भी खत्म हो जाएंगे। अब डिसआर्मामेंट तो छोड़िए, अब तो नई नई कंट्री न्यूक्लियर वेपन बनाना शुरू करेंगी। अब ये सारे इशू जब होंगे तो वर्ल्ड पीस को लेके खतरा होगा, न्यूक्लियर इंस्टेबिलिटी बढ़ेगी डेफिनेटली, और ज़्यादा प्रोलिफरेशन होगा, दूसरी कंट्रीज के पास भी वेपन जा सकते हैं। अर्जेंटीना, इटली, राइट, जर्मनी, ये कंट्री ऐसी हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन बनाने की टेक्नोलॉजी है, लेकिन वो नहीं बना रहे हैं। कनाडा वगैरह, ये कंट्री चाहे तो छः महीने में न्यूक्लियर वेपन बना सकती हैं, लेकिन because of the efforts from like UK और फ्रांस और अमेरिका, अब तक इन्होंने नहीं बनाया। लेकिन अगर इस तरह से फ्रांस धम, ए, अगर रशिया धमकी देता रहेगा तो फिर भैया हम क्या करेंगे, यूरोप वाले अपने दोस्तों को न्यूक्लियर वेपन देना शुरू करेंगे। तो ये मूव जो है बड़ा गलत है। रशिया यूक्रेन का कन्फ्लिक्ट हो रहा है वो डेफिनेटली एक बात है। तो कहीं ना कहीं ऐसा देखा जा सकता है कि भाई रशिया के मन में ना कहीं ना कहीं एक ना थोड़ी सी डेस्परेशन सी नजर आ रही है, क्योंकि रशिया ने ये सोचा था कि यूक्रेन को तो वो ऐसे दो मिनट में धूल चटा देंगे, हफ्ते दस दिन का काम होगा, लेकिन जिस तरह से दो साल से ज्यादा लड़ाई खींच रही है और इसका कोई अल्टीमेटली एंड भी नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि यूक्रेन तो गिव अप नहीं कर रहा है, उसके पास हथियारों की कमी नहीं है, पैसे की कमी नहीं है। तो क्योंकि यूक्रेन गिव अप नहीं कर रहा है तो रशिया के रिसोर्सेज बल्कि यहाँ पे ज़्यादा खत्म होते जा, जा रहे हैं, ऑप्शंस भी खत्म हो रहे हैं, और रशिया की जो लेजिटिमेसी है as a world power, super power, वो बहुत ज़्यादा जो है वो डिमिनिश हो गई है। उस डेस्परेशन में कहीं ना कहीं शायद इस तरह की बातें बोली जा रही हैं। रशिया न्यूक्लियर वेपन यूज करेगा इसके चांसेस बहुत कम नजर आते हैं, बट यू नेवर नो। जो अथॉरिटेटिव लीडर्स होते हैं उनके मूव्स आप जो है पहले से एंटिसिपेट नहीं कर सकते, कुछ भी कर सकते हैं। तो बेशक बहुत कम ही सही, लेकिन जब आप धमकी देना शुरू करते हो ना तो फिर चांसेस बढ़ जाते हैं, राइट। चलो, तो उस कॉन्टेक्स्ट में आर्टिकल है और जो आपको थोड़ा सा उस समझ भी होनी चाहिए, और कुछ एडिशनल आर्टिकल है आप डेफिनेटली यहाँ से पढ़ सकते हो। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you very much, all the best, जय हिंद, जय जवान, जय किसान।